Jai shree krishna दोस्तों, हमें मोटिवेट करने के लिए इस video को like और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें।
दोस्तों, इस संसार में सबसे बड़ा और महान जीव कौन सा है? अब कुछ लोगों के मन में आएगा कि मनुष्य, कोई कहेगा स्नेह, कोई कहेगा हाथी। सबके जवाब अलग-अलग होंगे, परंतु जो असली जवाब है उसकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं जाएगा। संसार में सबसे बड़ा और महान जीव है वृक्ष। जी हाँ, पेड़। वह वृक्ष जो हमें खाने के लिए फल देता है, जीने के लिए वायु प्रदान करता है, गर्मी में शीतल ठंडी हवा देता है और भी ना जाने कितना कुछ। और जब सूख जाता है, अपने अंतिम चरण में भी हमें जलाने के लिए लकड़ी दे जाता है। अब सबके मन में आएगा कि वृक्ष वृक्ष कैसे महान हुआ। हमारा ध्यान वृक्ष से ज़्यादा कहीं गुण है उस बीज की ओर, जो ना हमें फल देता है, ना फूल, ना शीतल वायु, ना छाया देता है, ना ही हमें लकड़ी ही देता है, परंतु धरती के अंदर रहकर नमी से लड़ता हुआ कुछ अंगुल नीचे जाता है वृक्ष को आकार देने के लिए। अगर बीज ही नहीं होता तो वह वृक्ष कैसे बनता? वह छोटा सा ही बीज ही विशालकाय वृक्ष बन जाता है, इसी तरह महान बन जाता है। इसलिए महान बनना है तो कुछ करना होगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम छोटे हैं या बड़े, कुछ भी अच्छा करने की कोई उम्र नहीं होती है। कुछ करेंगे तभी कुछ बनेंगे, सिर्फ सोचते रहने मात्र से कुछ नहीं होता है। हमें चलना प्रारंभ करना है, रास्ते अपने आप खुलते चले जाते हैं और कहीं ना कहीं तो हमें लेकर जाएंगे ही। जो बस निश्चल बैठे रहते हैं और उनका कुछ नहीं होता है। हमेशा हमें याद रखना है कि कुछ करने के लिए महान होना आवश्यक नहीं, परंतु महान बनने के लिए कुछ करना आवश्यक है। इसलिए निश्चल नहीं बैठना, कुछ करने के लिए कदम बढ़ाना है। इसका एक उदाहरण और बहुत ही अच्छा है, दिया और बाती। बाती छोटी सी होती है, परंतु जब वह दीपक में जलती है तो सारा अंधकार दूर कर देती है हमारे चारों ओर का। तो हमें शुरुआत छोटे से बीज से बनकर करनी है या छोटी सी बाती बनकर, तभी हम कुछ कर पाएंगे और महान बनेंगे। हमने कई बार लोगों से यह बात सुनी है और मानते भी हैं, जीवन में जो धन कमाए उसे बचा कर रखें ताकि किसी कठिन समय में, बुरे समय में हमारे काम आए, हमें मुश्किल का सामना ना करना पड़े।
क्या यह बात बिल्कुल सही है? क्या आप यह मानते हैं? सच है? यह बात सोचिए, ज़रा अपने अंतर्मन से सोचिए। यह सारा धन जो हमने कमाया और बचाया, वह हमें कभी हमारा स्वास्थ्य लाकर दे सकता है? यह सारा धन क्या आपको सुख लाकर दे सकता है? जो आपका समय बीत गया, जो आप करना चाहते हैं या करना चाहते थे, ना करके उस धन को बचाया, क्या आपको यह धन वह सब कुछ वापस लाकर दे सकता है? नहीं, नहीं ना, यह नहीं हो सकता। आप धन से यह सब कुछ नहीं खरीद सकते। चलिए आपको एक बात बताते हैं। अगर आप ईश्वर में, भगवान में विश्वास रखोगे और अच्छे कर्म करोगे और सब में प्रेम बांटोगे, सबको सुखी रखोगे और सबके लिए केवल अच्छा और केवल अच्छा चाहोगे तो आपके साथ कभी बुरा हो ही नहीं सकता। यह शत प्रतिशत सत्य है। समय बदले, परंतु समय बदलने के औजार नहीं, वह अभी भी यही हैं। जीवन में बढ़ते बढ़ते कभी कभी हम रुक जाते हैं, हमें नहीं पता क्यों, हम ये नहीं समझ पाते हम कि हम क्यों रुक गए। हम बहुत कोशिश करते हुए बहुत ही प्रयत्न करते हैं आगे बढ़ने का, किंतु आगे नहीं बढ़ पाते। क्यों, क्या कारण है? चलिए आपको समझाते हैं। सोचिए आप एक मार्ग पर चल रहे हैं, अकेले चले जा रहे हैं, आपका पाँव मुड़ जाता है और आपके पाँव में मोच आ जाती है, आपको बहुत दर्द होता है और आप चलने की कोशिश करने पर भी नहीं चल पाते। अब यदि ये मोच आपको आगे बढ़ने से रोकती है तब आप रुक जाते हैं। अगर आपकी सोच छोटी होगी तो आप जीवन में आगे बढ़ नहीं सकते। छोटी सोच वालों का दायरा बहुत ही छोटा होता है और आगे बढ़ने के लिए, महान बनने के लिए बड़ी सोच और बड़ा दायरा होना बहुत ज़रूरी है। इसी प्रकार आपके मन में औरों के लिए जलन होगी तो आप अपने स्वयं का भाग्य भी नहीं बदल सकते, तो किसी और का तो क्या। काम का अर्श आपको कभी धनी बनने नहीं देगा और धन का लालच आपको कभी महान नहीं बनने देगा। बहुत ही छोटी सी बात है, परंतु है बहुत महत्वपूर्ण। सोचिए, विचार कीजिए और प्रयास कीजिए वो समझने का जो आप समझना चाहते हैं। हो सकता है कि आप कुछ ऐसा अर्थ निकाल लें कि आप किसी गलत मार्ग पर जाने से रुक जाएं, या फिर आप कुछ ऐसा अर्थ निकाल के लाएं वह मार्ग आपको महानता के मार्ग पर आगे ले जाए और आप आगे बढ़ते जाएं। राधे राधे।